सोमवार को एक बार फिर सरपंच और उसके साथियों की किसमत चमकी है किसान और ग्राम पंच्या है तमानौर के सरपंच प्रकास मजूमदार ने अपने पांच साथियों के साथ जवापुर के निजी छेट में खादान लगाई थी जिसे चमकता हुआ 14 दसम लग दो एक केरेट का हीरा मिला है इसकी कीमत 70 लाक रुपे बताई जा रही है प्रकास मजूमदार को इसके पहले भी करीब 12 हीरे मिल चुके हैं जिसमें ये सबसे बड़ा हीरा है उसे उन्होंने अपने साथियों के साथ मिलकर हीरा कारेले में जमा कर दिया है हीरा पार्की अनुपम सिंग ने बताया कि आने वाली निलामी में इस हीरे को रखा जाएगा ये हीरा इस साल का सबसे बड़ा हीरा है पना नगर की समीपी ग्राम पंचायत मनौर से नव निर्मिस सरपंच प्रकास मजूमदार पेसे से धर्म वरगी किसान थे जो अपनी खेती कर अपने परिवार का पालन पोसन करते थे खेती में फाइदा ना होते देख किसान प्रिकास ने अपनी कुछ साथियों के साथ वर्ज 2019-20 में हीरा ख़दान लगाई थी इसके बाद उन्हें एक के बाद 11 हीरे मिल चुके हैं इन में से 7.44 karat 6.44 karat 5.50 karat 3.64 karat के साथ कुछ छोटे हीरे मिल चुके हैं प्रिकास ने 2022 में 45-99 में सरपंच का चुनौल लड़ा और चुनौल जीट गया सरपंच बनने के बाद प्रकास को दो हीरे मिले हैं जिसमें 3.64 केरेट का ही रव 12 दिसंबर को मिला हीरे भी सामिल है इस बार खादान में सरपंच के साथ भरत मजूमदार दिलीप मिस्तरी रामगडेस यादफ संतु यादफ सामिल थे उने खादान में खुद मेहनत की वक कुछ काम श्रमिकों से कराया था इसके बाद सभी पांचों की किस्मत चमकी है सरपंच प्रकास मजूमदार ने कहा कि हम सभी पांचों लोगों की आर्थिक हालत अच्छी नहीं है इसलिए हीरा निलामी होने के बाद जो रकम मिलेगी उससे हम सभी आपस में बाट लेंगे और गाव में संकर जी के मंदिर में भंडारा कराएंगे अपने बच्चों को अच्छे सिच्छा दिलाएंगे